अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik. I am here to teach you physics class 9th। आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 1 का टॉपिक 1.2 Physical Quantities। तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Topic number 1.2 Physical Quantities. All measurable quantities are called physical quantities. वो क्वांटिटीज जिनको आप मेजर कर सकते हैं वो कहलाती हैं Physical Quantities. ठीक है, जैसा कि लेंथ, आप लेंथ को मेजर कर सकते हैं, ठीक है, तो ये भी Physical Quantities है। मैस, आप मैस को मेजर कर सकते हैं कि ये चीज 4 केजी की है, ये चीज 5 केजी की है, ठीक है, तो ये भी Physical Quantities है। टाइम, आप टाइम मेजर कर सकते हैं, ठीक है, कि मुझे एक जगह से दूसरी जगह तक जाने में 2 घंटे लगे, 3 घंटे लगे, तो हम टाइम को हम क्या मेजर कर रहे हैं, ठीक है, तो ये भी Physical Quantity है। वो क्वांटिटीज जिनको आप मेजर कर सकते हैं वो Physical Quantities कहलाती हैं। अब Physical Quantities, let's suppose कि मैं एक हाइट मेजर करने जा रहा हूं और मैं ये कहता हूं कि इसकी हाइट 104 है। अब 104 क्या, ये चीज आपको क्लियर नहीं कर रही कि 104 क्या, 104 सेंटीमीटर और 104 मिलीमीटर और 104 मीटर, ठीक है। तो जब भी हम एक Physical Quantities की बात करते हैं तो Physical Quantities को हम हमेशा दो चीजों में हम डिस्क्राइब करते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूं 104 सेंटीमीटर। अब इस Physical Quantities की दो करेक्टरिस्टिक्स हैं। एक पार्ट हमारे पास है ये वाला पार्ट, ये है हमारे पास न्यूमेरिकल पार्ट, ठीक है, और जो ये चीज है ये है हमारे पास यूनिट, ठीक है। इस न्यूमेरिकल पार्ट को आप मैग्नीट्यूड भी कह सकते हैं, ठीक है। अब न्यूमेरिकल पार्ट और यूनिट से मिलकर ये चीज क्लियर हो रही है कि उसकी हाइट जो है वो 104 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब एक और एग्जांपल लेते हैं। लेट्स सपोज मैं एक शॉपकीपर के पास गया हूं और मैंने उसे कहा कि मुझे 5 शुगर दे दें। अब 5 शुगर क्या, 5 किलोग्राम शुगर और 5 पैकेट्स ऑफ शुगर, ठीक है, ये चीज क्लियर नहीं कर रहा मैं उसे, ठीक है। अगर मैं उसे कहूं कि यार मुझे 5 किलोग्राम शुगर चाहिए, अब ये क्लियर हो गया कि यार मुझे 5 किलो चीनी चाहिए, तो मुझे वो तोल के 5 किलो चीनी जो है वो लाकर दे देगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि यहां पर भी मुझे क्या है, एक न्यूमेरिकल पार्ट चाहिए और एक मुझे इसका यूनिट चाहिए, ये चीज क्लियर करने के लिए कि ये मैं कितनी क्वांटिटी उनसे डिमांड करने जा रहा हूं, ठीक है। तो Physical Quantities को हम जब भी कोई भी चीज हम मेजर करते हैं, हम हमेशा उसको दो चीजों में, अ, डिस्क्राइब करते हैं, एक उसका न्यूमेरिकल पार्ट होता है और एक उसका यूनिट होता है। जैसे इस केस में ये इसका न्यूमेरिकल पार्ट है और ये इसका यूनिट है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ, ठीक है, इसको फर्दर डिस्क्राइब करने के लिए। अब Physical Quantities को फर्दर दो मेन स्ट्रीम्स में डिवाइड कर दिया गया, base quantities and derived quantities. तो पहले पढ़ते हैं बेस क्वांटिटी। बेस, अब जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा है, बेस, बेस कहते हैं हम किसी भी चीज की बुनियाद, इसका मतलब होता है बुनियाद, ठीक है। अब लाइक let's suppose कि अगर आप एक बिल्डिंग खड़ी करने जा रहे हैं तो आप सबसे पहले उसको क्या करते हैं, बुनियादें बनाते हैं। बुनियादें एक बार जब बन जाती हैं उसके ऊपर आप जितने मर्जी फ्लोर जो हैं वो आप बना सकते हैं, ठीक है। तो सेम ऐसे ही टोटल सेवन Physical Quantities ऐसी हैं जो कि ये बेस क्वांटिटी हैं जो किसी से नहीं बनी, ठीक है। वो कौन कौन सी हैं? Length, mass, time, electric current, intensity of light, temperature and amount of substance, ठीक है। तो ये टोटल सेवन बेस क्वांटिटीज हैं जो कि बुनियाद हैं किसी भी चीज की, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बोर्ड पर चलते हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज के लिए। अच्छा जी, डिराइव्ड क्वांटिटीज। अब डिराइव्ड क्वांटिटीज क्या है? ये डिराइव हुई हैं किससे? बेस क्वांटिटी से, जो हमने पहले हम स्टडी कर चुके हैं कि टोटल सेवन बेस क्वांटिटीज थी, ऐसे ही है, ठीक है। तो इन बेस क्वांटिटीज को फर्दर मिला के और नई क्वांटिटीज जो बनाई जाती हैं उन्हें हम कहते हैं डिराइव्ड क्वांटिटीज, ठीक है। अब for example speed, acceleration, volume, force, pressure, density, charge, ये सब क्या हैं? ये डिराइव्ड क्वांटिटीज हैं। अब आपको यहां पर ये चीज क्लियर नहीं हो रही होगी कि कैसे बेस क्वांटिटीज को मिलाकर डिराइव्ड क्वांटिटीज बनाई जा रही हैं, ठीक है। हम जब टॉपिक नंबर 1.3 पढ़ेंगे तो आपको वहां पर ये चीज क्लियर हो जाएगी कि किस तरह से बेस क्वांटिटीज के मिलने से डिराइव्ड क्वांटिटीज जो है वो बन रही हैं। हम टॉपिक नंबर 1.3 स्टार्ट करने जा रहे हैं, which is International System of Units. अच्छा, अब जब भी हम बात करते हैं कि, अ, एक शॉपकीपर के पास मैं गया, मैंने उसे कहा कि मुझे 5 शुगर चाहिए, मैं आगे उसे यूनिट नहीं बता रहा, 5 किलोग्राम चाहिए या 5 पैकेट्स चाहिए, मैं उसको यूनिट नहीं बता रहा, ठीक है। अब हम हर चीज को मेजर करने के लिए हम एक स्टैंडर्ड फिक्स करते हैं, ठीक है। लाइक लेट्स सपोज आपने देखा होगा अक्सर आप जब भी कोई चीज मार्केट में बाय करने जाते हैं तो पुराने जमाने में एक हमारे पास तराजू था, ठीक है, जो कुछ ऐसा बना हुआ होता है, ठीक है। और अब हम इस साइड पर हम क्या करते हैं, इस साइड पर let's suppose कि हम एक कोई भी वन केजी का वेट हम यहाँ पर रखते हैं और यहाँ पे हम एक अननोन क्वांटिटी रखते हैं जिसको हम कंपेयर करते हैं। जब ये क्वांटिटी इस क्वांटिटी के इक्वल हो जाती है तो हम कहते हैं कि अब इसका वेट वन किलोग्राम हो गया, ठीक है। अब ये जो वन किलोग्राम जो मैं यहां पर प्लेस कर रहा हूं ये मेरी एक स्टैंडर्ड क्वांटिटी है, ठीक है। अब मैं आपसे बात कर रहा था कि हम हर चीज को मेजर करने के लिए हम एक स्टैंडर्ड फिक्स कर देते हैं। तो यहां पर मैंने एक वन किलोग्राम एक जो स्टोन था उसका स्टैंडर्ड मैंने यहां पर प्लेस किया, यहां पर अननोन क्वांटिटी प्लेस की, इस तरह से मैंने अपनी चीज जो है वो मेजर कर ली है, ठीक है। अब वो जो हम एक स्टैंडर्ड फिक्स करते हैं किसी भी चीज को मेजर करने के लिए, उस स्टैंडर्ड क्वांटिटी को हम क्या कहते हैं, यूनिट कहते हैं। क्लियर? ठीक है। अच्छा, अब होता क्या था कि let's suppose कि मैं आ, किसी बाहर वाली आ, मुल्क से मैं पेट्रोल परचेज करने जा रहा हूं। अब मैं उसे कहता हूं कि यार मुझे पांच लीटर पेट्रोल चाहिए, ठीक है। अब वो पेट्रोल को किसी और यूनिट में मेजर कर रहे थे, मैं पेट्रोल को मेजर कर रहा हूं लीटर्स में, तो मैंने उनसे कहा कि मुझे पांच लीटर पेट्रोल चाहिए, ठीक है। अब उनको समझ ही नहीं आई बात की कि यार ये क्या चीज डिमांड करने जा रहा है, पांच लीटर पेट्रोल क्या, लीटर्स क्या होता है, उनको पता ही नहीं लीटर इस चीज का, ठीक है। तो इस तरह से कम्युनिकेशन गैप आने लग गया बिटवीन डिफरेंट कंट्रीज। तो उस चीज को फिलअप करने के लिए अलेवेंथ जनरल कॉन्फ्रेंस हुई थी वेट और मेजर्स पे, ठीक है, जो कि पेरिस में हुई थी, और 1960 में ये कॉन्फ्रेंस हुई थी, अलेवेंथ जनरल कॉन्फ्रेंस, जो किस चीज पे हुई थी, वेट और मेजरमेंट्स पे हुई थी, ठीक है। इसमें उन्होंने एक International System of Units बना दिए कि जितने भी कंट्रीज हैं आपस में वो सब एक यूनिट्स में बात करेंगे। लाइक let's suppose अगर वो कभी पेट्रोल की बात कर रहे हैं, किसी भी लिक्विड चीज की बात कर रहे हैं, तो वो लीटर्स में बात करेंगे, ठीक है। अगर वो किसी मैस की बात कर रहे हैं तो हमेशा किलोग्राम्स में बात करेंगे, अगर वो किसी लेंथ की बात कर रहे हैं तो वो हमेशा मीटर्स में बात करेंगे, ठीक है। अब इस तरह से ये हो गया ना कि कम्युनिकेशन गैप जो आ रहा था पहले वो फिलअप हो गया, ठीक है। अब मैं अगर उनसे कुछ चीज डिमांड कर रहा हूं तो उन्हें भी ये चीज पता है कि ये चीज, ये बंदा मेरे से क्या चीज मांग रहा है, ठीक है। मैं उनसे फाइव लीटर मांग रहा हूं पेट्रोल, तो उनको समझ आ जाएगी अच्छा ये फाइव लीटर पेट्रोल मांग रहे हैं तो मुझे वो फाइव लीटर पेट्रोल दे देंगे, ठीक है। तो इस कम्युनिकेशन गैप को फिल करने के लिए हमने International System of Units बनाया, ठीक है। इस International System of Units को आप SI Units भी कहते हैं, ठीक है, SI Units भी कहते हैं। SI stand for system international, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब हम फर्दर यूनिट्स की तरफ चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड पे। जी, बेस यूनिट्स। अब जैसा कि आपको इस बोर्ड के ऊपर एक पिक्चर नजर आ रही है बेस यूनिट्स की, हमने बेस यूनिट्स टोटल सेवन पढ़े थे और वो कौन कौन से थे? Length, mass, time, electric current, intensity of light, temperature, amount of substance, ठीक है। अब हम वन बाय वन इनको डिस्कस करते हैं। लाइक let's suppose पहले हम बात करने जा रहे हैं लेंथ की। इसका सिंबल आपको नजर आ रहा है, इसका सिंबल हमने शो किया स्मॉल एल से, ठीक है। इसका यूनिट होता है मीटर, उसको भी हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सेम ऐसे ही लेंथ के बाद है मैस, ठीक है। मैस का सिंबल है एम, इसका यूनिट है किलोग्राम और जिसको हम केजी से रिप्रेजेंट करते हैं, केजी इसका सिंबल है, ठीक है। उसके बाद आ जाता है टाइम। टाइम का सिंबल है टी और इसका यूनिट होता है सेकंड, जिसको हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और टाइम के बाद आ जाता है इलेक्ट्रिक करंट। इलेक्ट्रिक करंट का सिंबल है आई, इसका यूनिट है एम्पेयर और इसको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट के बाद आ जाता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एल से, इसका यूनिट है कैंडेला, जिसका सिंबल है सी डी, ठीक है। उसके बाद आ जाता है टेम्परेचर। टेम्परेचर का सिंबल है टी, इसका यूनिट है केल्विन और इसको हम कैपिटल के से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और इसके बाद लास्ट आ जाता है amount of substance. Amount of substance को आप, इसका सिंबल है एन, जिसका हम, इसका यूनिट है मोल, इसका सिंबल है जिसको हम एम ओ एल से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। I hope आपको ये सब यूनिट्स और ये सब सिंबल जो हैं ये समझ आ गए होंगे, ठीक है, कि ये सेवन बेस क्वांटिटीज थी और वो उनके यूनिट्स थे, ठीक है। और इन सब के सिंबल्स भी मेंशन है यहाँ पे, ये आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट स्टडी करने जा रहे हैं ड्राइव यूनिट्स। ड्राइव यूनिट्स जो हैं, जब आप इसके यूनिट्स को स्टडी करेंगे आपको वहां से पता चल जाएगा कि हम किन किन बेस क्वांटिटीज को इस्तेमाल करके हम ये ड्राइव यूनिट्स बना रहे हैं, ठीक है। लाइक ड्राइव यूनिट्स में आपसे कुछ ये डिस्कस करूंगा। लाइक पहला है जैसे स्पीड। स्पीड का सिंबल है वी। अब स्पीड का यूनिट क्या है? मीटर पर सेकंड, जिसको आगे मैंने इसका सिंबल लिखा हुआ है M S raise to the power minus one. अब यहां पर मैं क्या यूज कर रहा हूं, दो चीजें मैंने यूज की है, मीटर और सेकंड। बेस क्वांटिटी को जरा याद करें कि बेस क्वांटिटी में मीटर किसका यूनिट था? मीटर यूनिट था लेंथ का, इसका मतलब यहां पर हमने लेंथ यूज की। सेकंड हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे, सेकंड किसका यूनिट था? टाइम का। इसका मतलब ये कि यहाँ पे हमने दो क्वांटिटीज यूज की हैं, लेंथ और टाइम। अब इन लेंथ और टाइम को मिलाने से क्या बन गई? स्पीड बन गई, ठीक है। तो इस तरह से डिफरेंट बेस क्वांटिटीज को आपस में मिलाने से हम क्या बना सकते हैं? हम ड्राइव क्वांटिटीज बना सकते हैं। एक और डिस्कस करते हैं एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन का सिंबल क्या है? ए, स्मॉल ए। इसका यूनिट क्या है? Metre per second. Metre per second per second, ठीक है। अब यहां पर क्या है? मीटर मतलब कि लेंथ एक बार यूज की है, पर सेकंड एक बार टाइम को यूज किया गया, पर सेकंड अगेन टाइम को यूज किया गया, मतलब कि दो बार टाइम को यूज किया, एक बार सेकंड को यूज किया। इस तरह से इनको मिलाने से एक और ड्राइव क्वांटिटी बन गई, विच इज एक्सेलरेशन। क्लियर? ठीक है। एक और डिस्कस करते हैं फोर्स।
अब फोर्स का सिंबल है एफ, कैपिटल एफ, इसका यूनिट है न्यूटन, ठीक है। न्यूटन को, न्यूटन का जो सिंबल है आगे, हम न्यूटन का सिंबल कैपिटल एन से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं या फिर साथ लिखा हुआ है kilogram metre per second square. That's mean kilogram आप मास को यूज कर रहे हैं, मीटर लेंथ को यूज कर रहे हैं, और पर सेकंड स्क्वायर मतलब कि आप जो सेकंड है टाइम वो आप दो बार यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब इन क्वांटिटीज को मिलाने से एक और ड्राइव क्वांटिटी बन गई विच इज फोर्स, ठीक है। सेम ऐसे ही आप देख सकते हैं कि डिफरेंट बेस क्वांटिटीज को आपस में मिलाकर ड्राइव क्वांटिटीज जो हैं वो बनाई गई हैं। आई होप आपको ये lecture क्लियर हो गया होगा। तो आज हमने दो टॉपिक स्टडी किए हैं, 1.2 एंड 1.3, ठीक है। इसमें अक्सर शॉर्ट क्वेश्चन वो आपसे पूछ लेता है, uh, what is the difference between base quantities and derived quantities, या फिर वो अक्सर आपसे पूछता है कि define base quantities, define derived quantities. तो ये दो बेसिक जो है वो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो अक्सर पेपर में आ जाया करते हैं। इसके अलावा one of the most important question जो बहुत बार रिपीट भी हो चुका है बोर्ड में कि what is the role of system international units, ठीक है। तो सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट जो हमने लास्ट बोर्ड पे स्टडी किया था वो as a short question most important question है, वो बहुत बार बोर्ड में आ चुका है। तो आपने ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है ये बुक से आपने याद करना है ये वाला, ठीक है। और इसके अलावा यूनिट्स आपको आने चाहिए। यूनिट्स जो हैं ये फर्दर आगे हम जब भी टॉपिक से स्टडी करेंगे उनमें ये यूनिट्स हर जगह यूज होंगे। आप जब भी कोई न्यूमेरिकल्स करेंगे, न्यूमेरिकल्स में हर वैल्यू के साथ आपने यूनिट जो है वो जरूर मेंशन करना होता है, तो आपको हर क्वांटिटी का यूनिट आपको याद होना चाहिए। आई होप आपको lecture क्लियर हो गया होगा। मुलाकात होगी नेक्स्ट lecture में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज।